जम्मू कश्मीर में सुरक्षा बलों को बड़ी सफलता मिली है। सुरक्षा बलों ने दो अलग-अलग मुठभेड़ों में Jaish-e-Mohammed और Lashkar-e-Taiba के पांच आतंकियों को मार गिराया है। मारे गए इन आतंकियों में जैश का कमांडर भी शामिल है। ये पूरा घटनाक्रम तब हुआ जब 29 जनवरी की शाम को पुलिस ने पुलवामा और बडगाम जिले में आतंकवाद विरोधी अभियान चलाया, जहां चार आतंकवादियों को पुलवामा के नायरा इलाके में ढेर किया गया। वहीं एक आतंकवादी बडगाम के चरारे शरीफ में मारा गया। इस एनकाउंटर की जानकारी देते हुए जम्मू कश्मीर पुलिस ने अपने एक ट्वीट में कहा, पाकिस्तान प्रायोजित प्रतिबंधित आतंकी संगठनों लश्कर और जैश के पांच आतंकवादी पिछले 12 घंटों में दो मुठभेड़ों में मारे गए हैं। मारे गए आतंकवादियों में जैश कमांडर जाहिद वानी और एक पाकिस्तानी आतंकवादी भी शामिल है। ये हमारे लिए एक बड़ी सफलता है। पाकिस्तान के आतंकवादी की पहचान वाहिद अहमद के तौर पर हुई है। पुलिस के मुताबिक पुलवामा में जो आतंकवादी मारे गए वो सभी Jaish-e-Mohammed के थे।
हम लोगों को दो जगह स्पेसिफिक इनपुट मिला था जिस पर ऑपरेशन ज्वाइंट ऑपरेशन लॉन्च किया गया, जिसमें बडगाम में एक Lashkar-e-Taiba का लोकल टेररिस्ट मारा गया और पुलवामा में चार टेररिस्ट मारे गए, जिसमें जो जाहिद वानी हम सब जानते हैं जैश का टॉप कमांडर था और इसका भाई भी जो है मीर जो की बन प्लाजा अटैक में इन्वॉल्व था, अभी जेल बंद है और उसी के भाई जाहिद वानी है, 2017 से एक्टिव था, बहुत सारे किलिंग में इन्वॉल्व था, रिक्रूटमेंट में इन्वॉल्व था और समीर डार के मरने के बाद यह डिस्ट्रिक्ट कमांडर था, इनफैक्ट कि जैश का चीफ था पूरे वैली का। और ये बहुत अच्छा ऑपरेशन हुआ है और मैं सिक्योरिटी फोर्स को, पुलिस को, सबको मुबारकबाद देना चाहता हूँ इसके लिए।
वहीं बडगाम में मारा गया आतंकवादी Lashkar-e-Taiba का था। इन आतंकवादियों के पास से पुलिस को भारी मात्रा में गोला बारूद मिला है। ए के फिफ्टी सिक्स राइफल से लेकर खतरनाक विस्फोटक बरामद हुए हैं। जाहिद वानी वही आतंकवादी है जो पुलवामा में सीआरपीएफ काफिले पर हुए हमले में शामिल था। 14 फरवरी 2019 को हुए इस हमले में 40 से अधिक सीआरपीएफ जवान शहीद हुए थे। जाहिद और वाहिद के अलावा दो और आतंकवादियों की पहचान हुई है। इनके नाम कफील उर्फ छोटा पाकिस्तानी और इनायतुल्ला मीर हैं। जम्मू कश्मीर पुलिस के मुताबिक उसे नायरा इलाके में आतंकवादियों के मौजूद होने का इनपुट मिला था, जिसके बाद बड़े स्तर पर आतंकवाद विरोधी अभियान चलाया गया। सुरक्षा बलों की टीम ने आतंकवादियों से आत्मसमर्पण की बात कही। हालांकि आतंकवादियों ने गोलीबारी शुरू कर दी। जवाबी कार्रवाई में आतंकवादियों को मार गिराया गया। पुलिस को ऐसी ही जानकारी बडगाम जिले के चरारे शरीफ इलाके के लिए भी मिली थी। पिछले एक महीने में कश्मीर घाटी में सुरक्षा बलों और आतंकवादियों के बीच एक दर्जन से अधिक एनकाउंटर हुए हैं। इनमें 22 आतंकवादी ढेर किए गए हैं। आपके लिए खबर लिखी थी हमारे साथी मुरारी ने। देखते रहिए दी Lallantop. शुक्रिया।
इंग्लिश वाली कौन सी फिल्में पक्के से देखनी है ये बताओ।
जानने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें Lallantop Cinema.